दोस्तों, अभी बच्चों से बात हो रही थी, आज सी क्यू पी ट्वेल्व का पेपर हुआ है जो कि एन टी ने लिया है। तो सी यू टी पी जी का जो आपका एग्जाम है ग्यारह से शुरू हुआ था, तो आज बारह मार्च को जो है एम बी ए वाले बच्चों का या सी ओ क्यू पी ट्वेल्व वाले बच्चों का पेपर था। तो एक्चुअल में क्या है, एन टी ए ही आपका पेपर लेने वाली है जो आपका पेपर pg llb वाला है। तो एक आइडिया यहाँ से निकल के सामने आ रहा है। आज के जो एग्जाम हुआ है उसका मैं आपको बताता हूँ क्या डेटा रहा है। मैंने एक बच्चे से बात की है अभी, तो सारी चीज़ें मैंने एक्चुअल रियल यहाँ पे ली हैं। यहाँ पे 75 क्वेश्चन आज के पेपर में आए हैं, जिसमें से 25 क्वेश्चन इंग्लिश के हैं, अलग ही सेक्शन वाइज थे वो, ठीक है। और बाकी जो 50 क्वेश्चन थे क्वांट रीजनिंग, वो आप लोगों के क्या हैं, एक साथ मिक्स थे, है ना। और उसके अंदर जो क्वेश्चन हैं बच्चा, लगभग ग्यारह या बारह क्वेश्चन रीजनिंग के मिले हैं और 38 क्वेश्चन टोटल क्वांट के मिले हैं, जो आज के पेपर की बता रहा हूँ, जिसमें से 15 क्वेश्चन जो है आपके वो आए हैं 10 डीआई से और 5 आए डाटा सफिशिएंसी से। डाटा सफिशिएंसी के क्वेश्चन हो सकता है मे बी एक परसेंट चांस है कि आपके पेपर में भी दिख जाए, या अगर मान लो इस तरह से क्वेश्चन आ जाए ना, जैसे पूछेगा मान लो टाइम एंड वर्क या परसेंटेज ऐसे कुछ पूछेगा, लेकिन उसको क्वेश्चन की फ्रेमिंग अलग तरीके से कर रहा है, समझ रहे हो। जैसे मान लो आपको वहाँ पे चार डेटा दे दिए तो कितने डेटा से अपना क्वेश्चन का आंसर निकल जाएगा, या फिर आपको चार डेटा दे दिए, जैसे मैंने आपको क्वेश्चन करवाया टाइम स्पीड में कि किसकी स्पीड कम है, इस टाइप से क्वेश्चन का फ्रेमिंग अलग कर सकता है, ठीक है। और दूसरी चीज मैंने एक चीज, अच्छा ये तेईस क्वेश्चन जो बाकी के आए हैं इसमें क्या है, जो एनटीए ने सिलेबस दिया था ना वही उसने पूछा है, मतलब जो हमने एक्स्ट्रा जो चीज़ें की थी कि ये भी आ सकता है वो चीज़ें नहीं आई हैं, जो एक्चुअल सिलेबस था उसी में से ही पेपर आया है। और उसने यहाँ पे जो है रेशो से, पार्टनरशिप से और पाइप एंड टैंक से, टाइम वर्क से, यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे हैं, है ना। और एक उसने यहाँ से सी I S I के जो क्वेश्चन कराए थे मैंने आपको कल परसों वाली क्लास में, गुणा वाले क्वेश्चन, टाइम्स वाले, वो क्वेश्चन दोनों आए हैं। तो आपको मैं सजेशन ये देना चाहूँगा, आपको मैं ये बोलना चाहूँगा बच्चा कि एक तो जो उसने क्या किया था, जैसे पचास क्वेश्चन उसने क्वांट रीजनिंग एक साथ मिक्स कर दिए, हर पाँच छह क्वेश्चन के बाद में एक गुगली फेंक रहा था या फिर एक बाउंसर फेंक रहा था, जो कि मतलब मुश्किल क्वेश्चन या तो डाल दे रहा था या क्वेश्चन देखने में इजी लग रहा है लेकिन था कैलकुलेटिव और टाइम ले रहा था। तो आपको सबसे जरूरी जो चीज यहाँ पे करनी है ना, जैसे ही क्वेश्चन टफ लगे ना तुरंत स्किप करना है। क्वेश्चन अगर आप लोगों को, जैसे आपने क्वेश्चन देखा, आपको एक परसेंट लग रहा है कि क्वेश्चन पता नहीं बनेगा कि नहीं बनेगा, टफ मुझे लग रहा है, हो सकता है कि टफ हो, तो आपको उसमें दो मिनट लगा के फिर स्किप नहीं करना, पांच सेकंड में डिसीजन लेना है, जो भी डिसीजन लेना है फटाफट लेना है। यार क्वेश्चन अगर आपको लग भी रहा है ना कि हो सकता है हो जाए, तब भी उसको स्किप करो एक बार के लिए, दो चार सेकंड में देख के। कॉन्फिडेंट हो, लग रहा है हाँ मेरे से बन जाएगा, हो सकता है तीस की बजाय चालीस सेकंड लग जाए, एक मिनट में क्वेश्चन बन जाएगा, अगर ये लगे तब क्वेश्चन करना, वरना फर्स्ट राउंड में सारे क्वेश्चंस आप लोग जो है करते हुए चलिए जो जो आपको आते हैं, है ना। उसके बाद जो लास्ट में टाइम बचेगा, अभी यही दिक्कत आ रही है बच्चों को, कह रहे हैं कि लेंदी था लेंदी था, है ना, कहीं डाटा सफिशिएंसी में आपका टाइम लगवा दिया उसने, या हो सकता है कहीं आप लोगों को थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन बीच बीच में डाल दिया, तो उसमें आपको टाइम लगाना नहीं है।
जैसे डीआई आई थी तो डीआई के चार क्वेश्चन बिल्कुल आसान, एक क्वेश्चन खतरनाक डाल दिया कैलकुलेशन वाला, तो उसको जिसने छोड़ा है उसका पेपर तो सही गया है। लगभग लगभग वही चीज़ें आई हैं सारी की सारी जो बच्चों को पढ़ाई थी, जितना क्वांट और रीजनिंग के अंदर कराया था सारा पेपर वहीं से फंसा है। इवन मैंने एक्स्ट्रा कराया था, चलो आ जाता तो हम वो वो भी कर लेते, लेकिन नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, जितना पढ़ाया था उसमें से चीज़ें आ गई। तो आप लोगों को भी यही कहूँगा, लास्ट टाइम में ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना। पाँच घंटे वाली जो वीडियो अगर टाइम हो तो उसको एक बार रिवाइज करके देख लेना, और लास्ट टाइम में कोई भी नई चीज़ों के चक्कर में मत पड़ना, कोई ऐसा नया टॉपिक या नई चीज़। नॉर्मल नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन मिलेंगे, पेपर का लेवल मॉडरेट आएगा, फिर बता रहा हूँ, पेपर का लेवल मॉडरेट आएगा, फिर बता रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है ना। ये नहीं कि लास्ट टाइम में आप मुश्किल चीज़ें करें, पेपर का लेवल होगा आसान, थोड़ी सी स्पीड फास्ट रखनी है, क्वेश्चन जहाँ पे ईजी लगे उसको फटाफट करना है, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। टाइम वेस्ट कहाँ होता है, जहाँ पे मुश्किल क्वेश्चन में हम टाइम लगाते हैं। सपोज सीरीज का क्वेश्चन कर रहे हो, नहीं दिमाग में आ रहा लॉजिक, तो बैठे नहीं रहना है, सोचा पाँच पाँच सात दस सेकंड पंद्रह सेकंड नहीं हुआ, आगे बढ़ो, लास्ट में हो सकता है आपको वो चीज़ क्लिक कर जाए, ठीक है। बस यही कहूँगा, बेस्ट विशेज है मेरी यार सबको। पेपर डेफिनेटली सबका बढ़िया होगा, जो हमसे यहाँ पर पढ़ा हुआ है पेड में यूट्यूब में जो पढ़ रहा है ना, हंड्रेड एंड वन परसेंट उसका पेपर बढ़िया होगा, अगर वो अपना हंड्रेड परसेंट करके आ गया तो, अपना हंड्रेड परसेंट करके आ गया तो, पेपर का नहीं, खुद अगर अपना जो आता है सब करके आया, उसने अपना टेम्पर सही रखा, कूल रहा, आराम से बैठ के उसने पेपर दिया है ना, शांति से उसने चीज़ें की, तो आराम से क्वेश्चन होगा। और आपको यहाँ पर जिस तरह के पिछली बार पेपर मिला था ना, लगभग लगभग हर जगह से वैसे वैसे क्वेश्चन जो है आपको मिलने वाले हैं, और लेवल नॉर्मल रहेगा। कैलकुलेटिव अगर कोई बीच में आए तो उससे जूझना नहीं है, पेपर से पंगे नहीं लेने हैं, मुश्किल लगे स्किप करो, आगे बढ़ो, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि कहीं एक पे स्टक हो जाए। तो अभी कैसी तैयारी है और कैसा लग रहा है, कहाँ का सेंटर आया बताओ मुझे। और कल जैसे ही पेपर हो जाए तो मुझे आप लोग जहाँ पर भी मुझसे कनेक्टेड हैं जिस भी रूप में, आप मुझे बताना क्या रिव्यू रहा, कैसा पेपर रहा, कैसी चीज़ें रही, ठीक है। चलो मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, थैंक यू.